हेलो गाइज, मेरा नाम है डॉक्टर लोकेश समान और इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि folic acid हमारे शरीर के लिए क्यों ज़रूरी है, folic acid की कमी होने पर क्या लक्षण होते हैं, folic acid को कितनी डोज में लेना रिकमेंडेड है और प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए folic acid लेना बहुत ज़रूरी क्यों होता है। और यह भी डिस्कस करेंगे कि प्रेग्नेंट महिलाओं में folic acid की कमी होने पर क्या समस्याएं हो सकती हैं और प्रेग्नेंट महिलाओं को folic acid कितने दिनों तक लेना चाहिए और कितनी डोज में लेना रिकमेंडेड है। Folic acid हमारे शरीर में न्यू red blood cells को बनाने में मदद करता है। red blood cells पूरे शरीर में oxygen को ले जाती हैं। यदि शरीर में red blood cells पर्याप्त मात्रा में नहीं बनती हैं तो इसकी वजह से anemia हो सकता है, जिसको folate deficiency anemia के नाम से जाना जाता है। Folic acid की कमी होने पर शरीर में कमजोरी, थकान रहना, ध्यान लगाने में दिक्कत होना, सिर दर्द, घबराहट, जीभ पर और मुंह के अंदर घाव होना, बालों का झड़ना, त्वचा का रंग पीला होना आदि लक्षण folic acid की कमी होने पर हो सकते हैं। इसके अलावा जिन लोगों में folic acid की कमी होती है उनमें डिप्रेशन होने का रिस्क भी अधिक हो जाता है। प्रेगनेंसी में folic acid को लेना बहुत जरूरी होता है, इससे होने वाले बच्चे का विकास अच्छी तरह से होता है और folic acid कई बर्थ डिफेक्ट से बचाव करता है। प्रेगनेंसी के दौरान folic acid की कमी होने पर होने वाले बच्चे में न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट्स जैसे Spina bifida और एनेनसेफली हो सकता है। जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे कि Spina bifida में बच्चे की रीढ़ की हड्डी मां के गर्भ में ठीक तरह से विकसित नहीं होती है या अच्छी तरह से बंद नहीं हो पाती है और स्पाइनल कॉर्ड के टिश्यूज में बाहर की तरफ एक उभार सा हो जाता है। Spina bifida की वजह से बच्चे के पैरों में पैरालिसिस भी हो सकता है। हालांकि गर्भावस्था के दौरान स्क्रीनिंग टेस्ट के जरिए Spina bifida का पता लगाया जा सकता है, लेकिन कभी-कभी जन्म के बाद ही इसका पता चलता है। और Anencephaly में बच्चे का दिमाग और सिर पूरी तरह से विकसित नहीं होता है। Anencephaly के साथ पैदा हुए बच्चे ज़्यादा समय के लिए जीवित नहीं रहते हैं और ज़्यादातर बच्चों की डेथ पैदा होने के कुछ घंटों बाद ही हो जाती है। इसके अलावा folic acid बच्चे में Cleft lip और Cleft palate से बचाव करता है। Cleft lip और Cleft palate में बच्चे के होठ या तालू अच्छी तरह से डेवलप नहीं होते हैं। यह समस्या भी बच्चे को मां के पेट में ही होती है, लेकिन इस समस्या को जन्म के बाद सर्जरी की मदद से ठीक किया जा सकता है। अब हम डिस्कस करेंगे कि folic acid को कितनी डोज में लेना रिकमेंडेड है। एडल्ट्स के लिए folic acid की प्रतिदिन की रिकमेंडेड डोज 400 माइक्रोग्राम है और प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए या जो महिलाएं प्रेगनेंसी के लिए प्लान कर रही हैं उनके लिए 400 माइक्रोग्राम से लेकर 800 माइक्रोग्राम folic acid प्रतिदिन लेना रिकमेंडेड है। प्रेग्नेंट महिलाओं को folic acid को प्रेग्नेंट होने से तीन महीने पहले ही लेना शुरू कर देना चाहिए और प्रेगनेंसी के बारहवें सप्ताह तक folic acid को लेना चाहिए और प्रेगनेंसी के बारहवें सप्ताह के बाद folic acid को लेना बंद कर सकती हैं, क्योंकि प्रेगनेंसी के बारहवें सप्ताह तक शिशु की रीढ़ की हड्डी का विकास पूरा हो चुका होता है। इसलिए बारहवें सप्ताह के बाद आप folic acid को लेना बंद कर सकती हैं। हालांकि बारहवें सप्ताह के बाद भी अगर आप चाहें तो प्रेगनेंसी के पूरे नौ महीने तक folic acid को ले सकती हैं। इससे माँ या शिशु को कोई नुकसान नहीं होता है। एक एम जी में हज़ार माइक्रोग्राम होते हैं और folic acid की टैबलेट फाइव एम जी में मार्केट में अवेलेबल है। अगर फाइव एम जी को माइक्रोग्राम में कन्वर्ट करते हैं तो 5000 माइक्रोग्राम होता है। 5000 माइक्रोग्राम आपकी प्रतिदिन की रिक्वायरमेंट के हिसाब से बहुत ज़्यादा है, लेकिन आप folic acid की 5 mg की एक टैबलेट को प्रतिदिन ले सकते हैं, क्योंकि folic acid एक वाटर सोलबल विटामिन है और शरीर में इसकी मात्रा ज़्यादा होने पर यह पेशाब के रास्ते शरीर से बाहर निकल जाता है और ज़्यादा मात्रा में लेने पर शरीर में इससे कोई साइड इफेक्ट नहीं होते हैं। इसलिए गर्भवती महिलाएं व अठारह साल से अधिक उम्र के सभी व्यक्ति folic acid की 5 mg की एक टैबलेट को प्रतिदिन ले सकते हैं। folic acid tablet के साइड इफेक्ट की बात करें तो folic acid tablet के कोई साइड इफेक्ट नहीं होते हैं। अगर आप folic acid की कमी को नेचुरल सोर्सेज से पूरा करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको हरी पत्तेदार सब्जियों, फ्रूट्स, काजू और बादाम का सेवन पर्याप्त मात्रा में करना चाहिए। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।